एक्चुअली मैं आज ना कोई थ्योरी वीडियो लाने वाला था, बट फिर मेरे हाथ कुछ ऐसा लग गया जिसके बाद मैंने उस थ्योरी वीडियो को थोड़ा डीले कर दिया और ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। वैसे यार हमारे एट के सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं, जिसको लेकर के तुम सबको यार बहुत ज्यादा कॉन्ग्रेचुलेसन, और इसके लिए मेरे तरफ से तो तुम लोग को कुछ गिफ्ट बनता ही है, और इसीलिए मैं तुम सबके लिए लेकर के आया हूँ क्रंची रोल का गिव अवे, जहां पर मैं तुम में से कुछ लकी विनर्स को दूंगा क्रंची रोल का प्रीमियम अकाउंट, वो भी वन मंथ वाला। अब देखो जिसको नहीं पता ये क्रंची रोल है क्या, तो उन सबको मैं छोटा सा जानकारी दे दूं। क्रंची रोल एक ऐसा ओटीटी प्लेटफॉर्म है जहां पर तुम एनिमे सीरीज देख सकते हो, और ये एनिमे को आज के टाइम पे हिंदी डब करवा के इंडिया में ऑफिशियली भी रिलीज कर रही है, जैसे कि माई ड्रेसअप डार्लिंग और ओसामा रैंकिंग। प्लस तुम यहाँ पे जोजो सीरीज भी देख सकते हो। हाँ मुझे पता है ये म्यूज एशिया में भी उपलब्ध है, बोरुटो भी यहाँ पर है, डीमन स्लेयर सीजन टू भी है, ऐसे बहुत सारे एनिमे सीरीज जो है ये इंडिया में धीरे धीरे ला रही है और आने वाले टाइम पे बहुत सारे एनिमे सीरीज ये ले आएगी, और मुझे जहां तक लगता है ये हिंदी डब भी करवाएगी। आज से अराउंड छह महीने पहले मैंने क्या किया था ना, क्रंची रोल का गिव अवे किया था जिसको किसी ने नहीं जीता, और उस टाइम पे क्रंची रोल का एक प्रीमियम अकाउंट लेने के लिए भाई तुमको दस डॉलर से ज्यादा खर्च करना पड़ता था, और उस वक्त मैंने एक ही अकाउंट गिव अवे किया था। पर इस बार मैं एक से ज्यादा अकाउंट को गिव अवे करने वाला हूं, और ये कोई लिमिट नहीं है कि कितने अकाउंट का गिव अवे करूंगा, मतलब वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है कि तुम सब कितने अकाउंट्स जीत सकते हो। मतलब एक तरह से समझो विनर अनलिमिटेड है। अब यार चलो आते हैं तुम इस गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करोगे। तो सबसे पहले तो तुमको मेरे कल के वीडियो का वेट करना पड़ेगा, जहां पर मैं 1055 पे वीडियो बनाऊंगा, जहां मैं तुम सबको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि तुम इस गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करोगे, और अगर तुम उस चीज को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हो तो तुम में से कुछ लकी विनर प्रीमियम अकाउंट जीत सकते हैं। तो इस वजह से मेरे कल के वीडियो का वेट करो। अब हम आते हैं one piece movie red पे। देखो यार one piece movie red, मुझे पता है हर one piece फैंस के बीच में हाइप बना हुआ है, बिकॉज इस मूवी का नाम ही रेड है और इसमें शैंक्स होने वाला है। और इसको लेकर के बड़ा अपडेट ये है कि ये मूवी कैनन होगा या नॉन कैनन होगा, ये अभी तक ना ही स्टूडियो वालों ने कंफर्म किया है, ना ही ओडा ने कंफर्म किया है। अब हाँ, इससे पहले आज से एक दो महीने पहले ना ये अजम्पशन लगाया जा रहा था, लोग ज्यादातर मात्रा में यही कह रहे थे कि यार one piece का कोई भी मूवी आज तक कैनन नहीं हुआ है, तो ये भी नॉन कैनन ही होगा। बट जब मैंने one piece के मांगा चैप्टर 1055 का यार डिटेल वाला स्पॉइलर रीड किया, जिसमें फुल समरी आता है चैप्टर का, तो वहां पर कुछ ऐसा लिखा था ना भाई दुनिया हिल जाएगा। शैंक्स जब अपने पुराने मेमोरीज को याद करता है तो वहां पर लूफी, मोमो, हायोरी के साथ साथ भाई एक शैडो को हमें दिखाया जाता है जो कि किसी और का नहीं ऊता का होता है। अब जो लोग one piece movie red से वाकिफ हैं उन्हें अच्छे से पता है one piece movie red में ऊता होने वाली है, जो कि शैंक्स की डॉटर है। और इस कैरेक्टर को यार ओडा ने मांगा चैप्टर में अब धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करना चालू कर दिया। अब यार देखो, यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये उठ जाता है कि अब इससे क्या one piece के मूवी और one piece के मांगा चैप्टर में कुछ फर्क पड़ेगा? देखो यार, पहले तो हमें इस बात पे थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा। पहले ये समझ लो, जो उता का कैरेक्टर होने वाला है मूवी में और जो मांगा चैप्टर में हमें बताया जा रहा है, दोनों में फर्क नहीं है। वो सैंक्स की डॉटर ही निकलेगी मेरे को ऐसा लगता है, क्योंकि ओडा ने इससे पहले सैंक्स को छुपा के रखा था और अब वो सैंक्स का पावर भी धीरे धीरे शो कर रहा है, जहां पर भाई एक एडमिरल भाग गया बस उसके कॉन्करर हाकी को सेंस करके। प्लस इसके बाद जो बताया उता को लेकर के, सैंक्स उता को याद कर रहा है, तो हाँ उसकी बेटी है नो डाउट। और ये मांगा में भी अब इस तरह से जो है कंफर्म कर दिया कि भाई सैंक्स की एक डॉटर है जिसका नाम है उता। और एक बात मैंने क्या किया ना, इस चीज को डिटेल से जानने के लिए one piece movie red के स्पॉयलर्स रीड कर डाले और वहां मुझे कुछ ऐसा चीज पता चला, मतलब मुझे one piece movie red का स्टोरी तो पता चल गया, तो उससे मुझे ये अंदाजा मिल गया कि ये मूवी कैनन होगा या नॉन कैनन होगा। तो देखो, अगर उता का कैरेक्टर कैनन है और मैंने जब one piece movie red का स्पॉइलर रीड किया तो उन दोनों की स्टोरी को समझा, तो वहां पर मुझे ये पता चला कि भाई देखो one piece movie red अगर कैनन भी निकलेगी ना भाई, मांगा के टाइमलाइन और स्टोरी लाइन में कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये जो मूवी है ना कुछ इस तरह से होगा, एक हमें one piece के साइड कैरेक्टर की स्टोरी बताई जा रही है, जैसे कि समझ लो कुबी का ही हो गया, लूफी से बिछड़ने के बाद वो मरीन में किस तरह से ज्वाइन हुआ और वहां पर उसने क्या क्या ट्रेनिंग किया, ये सब चीजों को लेकर के एक अलग से मूवी बना दी जाए। तो उसी तरह से उता का कैरेक्टर भी उस मूवी में होगा। और हाँ, जिस तरह से one piece के फैंस यार ज्यादा ये टेंशन में थे, भाई सैंक्स को क्या फोटो खिंचवाने के लिए रखा है या फिर उसका नाम से पिक्चर बेचने वाले हो या सच में उसको कुछ करते हुए दिखाओगे, तो मैंने स्पॉइलर जब रीड किया, भाई एक बात बता रहा हूं, सैंक्स का इस मूवी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है और सैंक्स इसमें एक्शन में दिखेगा, और वो भी ऐसे वैसे नहीं, सीधे धमकाने वाले मोड में होगा। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं तुम सबको एक और जानकारी देना चाहूंगा PlayVerse के बारे में। अब देखो ये PlayVerse क्या है, ये एक ऐसा कंपनी है जो एनिमे को इंडिया में लाने के लिए ट्राई कर रही है, वो भी ऑफिशियली हिंदी डब में। साथ ही साथ ये लोग एनिमे रिलेटेड मर्चेंडाइज को भी इंडिया में लाने वाले हैं। प्लस अगर तुम ये सोच रहे हो ना ये कोई ऐसा वैसा एनिमे हिंदी डब में लाएंगे जिसका किसी ने नाम नहीं सुना, तो ऐसा नहीं है। ये लोग Bleach, Hunter Hunter, Attack on Titan, Demon Slayer, One Piece, Naruto जैसे सीरीज को हिंदी डब में लाने वाले हैं। अब देखो मुझे पता है नारुतो जो है सोनी ये पे हिंदी डब में आने वाला है, बट भाई वो सेंसर्ड में आएगा। मतलब जो चीजें तुम देखने चाहते हो, मतलब कुछ ऐसे सीन्स होते हैं जो 18 प्लस होते हैं और उनको जो है काट दिया जाता है, वो तुम्हें यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। और ये लोग जो है ओटीटी पे रिलीज करेंगे तो ये अनसेंसर्ड हिंदी डब्ड होगा। अब देखो इन लोगों ने ना 9 जून को इसके लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट भी कर दिया था अपने PlayVerse को लेकर के। और ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करने का सबसे बड़ा रीजन ये था, वो लोग ये शायद देखना चाहते थे कि कितने लोग इसको लेकर के हाइप हैं। और अगर ज्यादा लोग यार हाइप्ड होंगे, रजिस्टर करेंगे, तो उनको भी पता चल जाएगा भाई इतने लोग तो रखे हुए हैं जो इनकी सीरीज को देखेंगे जब ये लोग डब करके लाएंगे। और इससे जो है इन्हें ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा पैसा खर्चा करने में। वैसे पैसा खर्च करने में किसी को मन नहीं करता, लेकिन दिस इज बिजनेस। अब मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों जगहों पे इनके वेबसाइट का लिंक डाल दिया, तुम सब जा करके वहां रजिस्टर कर दो ताकि एक दिन ये लोग हिंदी डब में one piece को भी ले आए। और मुझे जहां तक लगता है ये लोग बहुत जल्द लेकर के आएंगे, हो सकता है नेक्स्ट ईयर ही आ जाए अगर सही तरह से तुम सब सपोर्ट दिखाए रखो तो। अब यहाँ कुछ लोगों को रजिस्टर करना नहीं भी आ सकता है, तो सिंपली बताता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां बस क्लिक करो और जैसे ही तुम लिंक में क्लिक करोगे तुम सब उनके वेबसाइट पे पहुंच जाओगे। वहां तुम जरा गौर करना, तीन रजिस्ट्रेशन के जगह दे रखे हैं। पहला वाला फैन बेसिक, जहां पर जीरो रुपीस में रजिस्टर होगा और यहां पर तुमको यार एड वगैरह देखने पड़ेंगे अगर कोई एनिमे सीरीज हिंदी डब में आता है तो। इसके बाद आता है दो सौ रुपए वाला मंथली, और इसके बाद जो एक साल वाला आता है वो अठारह सौ का है। अब मैं तुम सबको एक ही सलाह दूंगा, तुम सब जा करके रजिस्टर करो, लेकिन पैसे वाले में मत करना, जहां पर जीरो रुपीस दिया है उसी वाले पे रजिस्टर करना। जब ये लोग एनिमे को हिंदी डब में ले करके आ जाएंगे उसके बाद तुम लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। पर ये लोग जीरो रुपीस वाला जो रजिस्ट्रेशन रखें, मैं चाहूंगा हर वो बंदा जा करके रजिस्टर करे और इनको मैसेज भी बार बार कर सकते हो कि one piece को लाना पहले, जो तुम्हारा मन करे वो करो। वैसे मैं ज्यादा एक्साइटेड हंटर हंटर को हिंदी डब में देखने के लिए हूँ। वैसे जैसे ही तुम उस रजिस्ट्रेशन में क्लिक करोगे वहां पे फुल नेम और ईमेल आईडी ही भरना है और उसके बाद दबा दो बटन पे, तुम्हारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और फिर बाहर आ जाना। चलो दोबारा बात करते हैं one piece movie red को लेके। देख भाई, ये जो रेड मूवी है इसके बारे में अच्छे से पता कब चलेगा, मैं वेट कर रहा हूं 1056 चैप्टर का, बिकॉज ये 5 तारीख को आएगा। और अगर इसमें भी one piece movie red को लेकर के कुछ हिंट दिए जाते हैं तो समझ लेना ये वाला कैनन होने वाला है। और अगर ओडा इसमें कुछ भी हिंट वगैरह नहीं देता, बस नॉर्मल चैप्टर निकल जाता है, रेड को लेके कुछ भी इशारा नहीं मिलता है, तो बस यही बोलूंगा वो नॉन कैनन है। वैसे यार एक बात तो कंफर्म कर दिया ओडा ने कि जो उता का कैरेक्टर है वो नॉन कैनन नहीं होने वाला, वो एक कैनन कैरेक्टर होगा। मतलब हमें हो सकता है आने वाले one piece के स्टोरी लाइन में ये चीज जरूर देखने को मिले। अब ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि one piece के किसी मूवी में कैनन कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करवा के उस मूवी को नॉन कैनन नहीं बनाया गया है। प्लस one piece का मांगा चैप्टर जीरो अगर तुमने रीड किया है तो वहां पर ओडा ने सिकी को लेके अलग से चैप्टर लिखा था ताकि उस कैरेक्टर के बारे में कुछ हमें जानकारी पता चले, और तोई वालों ने उसको लेके अलग से नॉन कैनन मूवी बना दिया था। और बात करूं अगर मैं one piece मूवी स्टैम्पेड की, वो एक ऐसा मूवी था भाई पता नहीं कहां से रॉजर का राइट हैंड ना लेफ्ट हैंड मैन लेकर के आया था डगलस बुलेट। वैसे खतरनाक विलन था पर वो भी नॉन कैनन था। बट अब तक जितने भी one piece के चौदह मूवीज आए हैं, इन सबको प्रमोट करने के लिए one piece के एनिमे स्टूडियो तोई एनिमेशन ने फिलर एपिसोड्स निकाले हैं। लेकिन अभी तक तुम जरा गौर करो भाई, तोई एनिमेशन ने एक भी फिलर एपिसोड नहीं निकाला one piece movie red को प्रमोट करने के लिए, उल्टा मांगा में प्रमोट किया जा रहा है। अब ये थोड़ा उल्टा दिमाग घुमाने वाला सीन हो गया, तो इस वजह से मैं कह रहा था तुम सब हैरान मत होना अगर ये पिक्चर कैनन निकलती है, क्योंकि ऊता के कैरेक्टर को दिखा दिया गया है मांगा में, और भले ये शैडो के रूप में दिखा है लेकिन दिखा तो दिया गया है। वैसे मुझे जहां तक लगता है मैंने बहुत ज्यादा भाषण दे दिया इसको लेकर के। एक चीज मैं कहूंगा, अगर तुम सबने पीवीआर का सर खाना बंद कर दिया तो जाओ दोबारा जाकर के उसको इंस्टाग्राम और उनके ईमेल आईडी पे सर खाना चालू कर दो one piece movie red को लेकर के, because ये पिक्चर इंडिया में मांगता है बॉस, मैं देखना चाहता हूं, क्योंकि शैंक्स इसमें एक्शन में दिखेगा। लूफी को बहुत टाइम से हमने देख लिया, अब शैंक्स को थोड़ा देखना चाहते हैं। खैर तुम सबका क्या मानना है जरा कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आया नहीं आया वो भी बताओ, लाइक करना करो, और अगर तुम सब इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि मैं यहाँ पर one piece के वीडियोस डालते रहता हूँ, और मेरे पुराने वीडियोस को चेकआउट करना मत भूलना। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।